बड़ी खबर आपको बता दें, निशिकांत दुबे ने आरोप लगाया है कि कई बेनाम संपत्ति Hemant Soren के नाम पर है। ये वही निशिकांत दुबे हैं जिन्होंने ट्वीट के जरिए ये पहले ही बता दिया था कि champai soren सबसे प्रबल दावेदार है सीएम पद के लिए। अब क्या खिचड़ी पक रही है झारखंड में, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन सुनियोजित तरीके से गिरफ्तारी की गई, ये Hemant Soren कह रहे हैं। गिरफ्तारी से पहले उन्होंने क्या कुछ कहा था ये हमने आपको सुनाया। अब निशिकांत दुबे क्या कुछ कह रहे हैं ये आपको सुना देते हैं।
Hemant Soren को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है। इस पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं BJP सांसद निशिकांत दुबे। सर, लगातार आप मांग कर रहे थे कि सरकार जो वहां की है वो भ्रष्टाचार में डूबी हुई है, अब ईडी ने उनको गिरफ्तार कर लिया है। सवाल यह है कि अब किस तरीके से आगे बढ़ेंगे, क्योंकि champai soren का नाम मुख्यमंत्री के तौर पर उनकी तरफ से दिया गया है।
देखिए, दो तीन चीजें हैं। ईडी ने यदि गिरफ्तार किया तो कारण काफी है। गिट्टी में आपको पता है 1250 करोड़ का घोटाला हुआ, वो सारे बांग्लादेश जाने की बात चल रही है। दारू में छत्तीसगढ़ में जो एफआईआर हुआ है वही माफिया लॉबी यहाँ जो है इन्वॉल्व थी। जो बीएमडब्ल्यू इनके यहाँ गिरफ्तार हुआ है, मेरी जानकारी है कि 6 बीएमडब्ल्यू उसी तरीके खरीदे गए हैं, केवल कैश से खरीदे गए हैं, बेनामी संपत्ति है। मैंने जो लोकपाल को कंप्लेन किया था, प्रिलिमिनरी इंक्वायरी की सीबीआई ने, मैंने 56 संपत्ति की बात की थी, 82 संपत्ति है जिसका ना इलेक्शन कमीशन में आता पता है ना इनकम टैक्स में आता पता है, कहीं उन्होंने इन चीजों को डिक्लेयर नहीं किया। तो इसके आधार पर ईडी ने गिरफ्तारी की। जहां तक champai soren जी का सवाल है, ये पार्टी शिबू सोरेन जी की पार्टी है, वो राष्ट्रीय अध्यक्ष है। मुख्यमंत्री Hemant Soren भी बने थे तो शिबू सोरेन जी के पुत्र के ही नाते बने थे। इसके अलावा जो है उनके पास कोई अलग से कोई डिग्री नहीं थी जिसके आधार पर, या कोई संघर्ष उन्होंने नहीं किया था झारखंड बनाने के लिए या पार्टी को क्रिएट करने के लिए कि बनते। दुर्गा सोरेन जी की डेथ हो गई तो Hemant Soren जी बन गए। अब उनके भाई हैं जो एमएलए हैं बसंत सोरेन जी, उनकी भाभी हैं सीता सोरेन जी जो लगातार विधायक रही हैं, दुर्गा सोरेन जी की पत्नी जिन्होंने पार्टी बनाने में बड़ा योगदान किया, और राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं शिबू सोरेन जी। कल की विधायक दल की बैठक में शिबू सोरेन जी मौजूद नहीं है, वो राष्ट्रीय अध्यक्ष है, उनका कोई पत्र गवर्नर के पास मौजूद नहीं है। तो अभी जेएमएम में मुझे लगता है कि इतनी खटपट है कि बसंत सोरेन जी खुद मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, सीता सोरेन जी का हक बनता है, वो क्योंकि सीनियर हैं, बड़ी हैं। तो मुझे लगता है कि अभी खेल काफी बाकी है और जेएमएम भी पहले फैसला कर ले, पहले शिबू सोरेन जी का पत्र जाएगा राजभवन में, तब मैं इसके बारे में बता सकता हूं कि champai soren जी मुख्यमंत्री।